मैंने बड़े तगड़े जो लड़के हैं ना उनको आपसे इंडेड्यूस कराना है और उनके बारे में आपको बहुत सारी बाते बतानी है थोड़ा तारूफ पहले मैं करवा दूँ यह आर इड़ इड़ इस्ट्रिन जो रेस्लिंग टाइटल है वो एक बार फिर से पाकिस् आफिछः आगा और इस बादे में बहुत कुछ जानने हमेंтор इस पार क्रणानिया है अवेश्चन जूफ और आप दूनों की आमट अपसे मैं ने तो जब जब देखा है वो कि पाकिस्तान में शुरू हुआ, कब शुरू हुआ, किस ने शुरू किया ऐसे उसे हाइलाइट नहीं हुआ और इतनी जगों से आप बता रहें कि यह बेल्ट होती भी आ गई आपके वापस सफर बताएंगे कैसा रहा इसका इसका सफर तो अलमोस्ट छे साल हमें हो गए इसको करते वे और माशाला से हमारी इंटरनेशनली अचीवमेंट्स बहुत है और अगर आपको नहीं पता लेकिन अलम्दोल्ला हमारी बहुत फैंटर्स को पता होगा मैं चुके थोड़ा सा दूर हूँ रेसलिंग से इसली मैं आप से जानूंग तो हमारी फैंटर्स बहुत है और आए दिन कोई नहीं कि किसी शोर्स में हम लोग वारे रेसलर्स होती है और माशालला से कवरेज भी हमें का मैं और फैसल शहजाद पार्टनर थे और हमने एक डी-एक्स की टीम को जो इसमें हराया था अचे डी-एक्स की टीम को आप लोगों ने हराया था क्या बात अजबर्दस अच्छा मुझे की पताएगा वैसे पाकिस्तान में नौजवानों का क्या इंटरस्ट आप देख रह और पाकिस्तान के अंदर हमने यह देखा है कि हमारे गर के अंदर जब रेस्लिंग लगी वी होती थी तो हर बंदा देख रहा होता था और इसलिए मुझे भी रेस्लिंग लगता था कि शायद यह फेक ड्रामा हो रहा है कोई सच में इतने मुक्के बगार नहीं चल रहे अर हो तो चाहता है लेकिन आपको ऐसा लगता था के फेक है फिर किस चीज ने गलत साबित किया देखे बातों नहीं जो सुना रेस्लिंग से मुलकाते हुई उनसे ही पता चला था तो ऐसा चीतना इजी गेम नहीं है वरना रेस्लिंग के बार में कहाता है किसी कणाक तूटा हो यह देखे कांबेट सपोर्ट में आता है रेस्लिंग अगर जब आप रेस्लिंग देख रहे होते हैं तो वह रेसलर जो है वह 10-10 फूट की बिलंदी से जाम मारते हैं दूसरे के उपर उनके हडीयों के उपर उनके पेड के उपर उनकी कमर के उपर तो यह तो फेक ऐसे हो स पते हैं जब हम लाइव नहीं देखते हैं ना जब हम से परदे पे देखते हैं तो फिर वह कुछ भी आपको पता है कि हो सकता है तो वह उस वक्त के खियाला आत थे अब तो माशाला हो और आप जीती-जागती एक्जैम्पल हमारे सामने है गुटना तोटा हुआ है मेरा? सीरियसली बता रहा हूँ मैं जिन्दगी में पहले दफर रेस्लिंग केला हूँ और 6 मैंने जी ट्रेनिंग ले रहा था क्यूंके शॉक था और मुस्तफा से मुलाकात हुई मुस्तफा और सीओ है इसके रेवलूशन इस्टर रेस्लिंग के और यह शॉक कैसे हो गया बिलकुल यह उपोजिट लेके असलने सीन यह है मैं आपको बताता हूं कि पाकिसान के अंदर कोई अक्शन हीरो नहीं है और मैं अपनी तियारी कर रहा हूँ अब तो उस सिलसले में मैं हर चीज़ कर रहा हूँ मैं यूएफसी भी खेलने की तियारी क अब हम बात कर रहे थे मैं MMA खिलने की भी तियारी कर रहा हूँ मैं अलड़ी Martial Arts तो केलता था और Martial Arts भी खेलता हूँ अभी और Fitness जो है अफकोर्स एक एक्टर के जुरूरी होती एक action hero के लिए तो मैं अपनी तियारी कर रहा हूँ पागिसान को एक action hero देने की कर रहा हूँ मुस्तफा मुझे आप यह बताएगा आपको एक्स मैक भी कहते हैं तो यह आपने इसका आगास किया और मुझे इसके पीछे चुप रहा है अच्छे लेवल पर चल रहा हम लोग जीत भी रहे है टाइटल वापस हमारे पास आ गया है इसको मजीद पजिराई मिलनी चाहिए जब इतना आपलों की अफ़र्स है तो हमें फिर उस रिंग में भी जाके खेलना चाहिए जो हम बच्छम में टीवी पर देखा करते थे इसके लिए जरूरी है कि बोल टीवी आया हमारे इवेंट्स को अबर करें और वो दिखाए पूरे पाकिस्ताइगा हमारा तो जो रिं उन्होंने इंडिया को काफी कैपचर किया हुए और जब आप देशी वर्जन को जब वो देखाना चाहते हैं तो इंडिया को दिखा देते हैं ज्यादा ना तो उसमें वजह से पाकिस्तान थोड़ा वहां पर हाइलाइट नहीं हो पाता बट फिर भी डब्लु डब्लु ए में स्तिल हमारे जो रेस्लर्स हैं मुस्तुफाली मेरे हमनाम ही हैं डबलु डब्लु ए में वो वो कैनेडियन जो है वो भी है लेकिन वो उनसे वी हमारे राप्तren चल रहे हैं इंशालह हम उनको चाहरें के वो यह आये और हमारी Revolution Eastern Wrestling को साथ साथ पर्मोट करें और यहां पर भी उस लेविल के कॉम्पिटिशन और से लेविल के अर्गनाइज करा हैं हमारे साथ ताके और लोग इसमें मज़ीद इंगेज हो सके बिल्कुल आप सही कह रहे हैं मुस्तफा की सवाल कर रही हूं कि पाकिस्तान उस तरह से हाइलाइट नहीं हो रहा है इंडिया हाइलाइट कर रहा है पिर ओवर्सीज में आपके पास इतने अच्छे रेसलर्स वाच हो दे वह भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं और अचीवमेंट्स भी हैं हमारे पास तो इंशालला उस लेवल पर यह चीज आइसता है नहीं पहुंच जाएगी चले जी वह वक्त लगगा लेकिन इंशालला इस लेवल पहुंच जाएगी तो आम वरी हैपी यह लुकिंग फो़वर्ड तो तो आज पर यह वर यह वर यो कोशिश जाला किए मुझे आप बताएगा मुस्तफा ट्रेनिंग कितनी सख्त थी और आप जो ट्रेन कर रहे हैं आपके पास टेक्नोलोजी इड्वांस मौझूद हैं या फिर आपको यह अपने तहीं काविशें करनी पढ़ रही हैं और आप इस नहज पर पहुंचे हैं के माशाला आप मुलक का एंगा है इस अन एक्टर भी पिर जब रासलिंग में आए तो एंकी ट्रेनिंग ट्रेनिंग तो तॉफ होती है बट इन्होंने डेडिकेटली टाइम दिया उस चीज को और फिर मैंने भी डेडिकेटली टाइम दिया जब आपको पता होता है टीचर को मसा वहां आता है जब उसको पता होता है कि इसका student महनत करने वाल है तो इसलिए फिर पिरियोड इनों नहीं देखा कि मेरा अच शूट है या मुझा आज कहीं जाना है इनों उने का नहीं फर्स्स प्रियोरिटी पर मुझे ये करना है और मुझे हासिल करना है तो माशाइललह आपके सामने ही है तो प्लैन अब नेक्स प्लैन क्या है? नेक्स प्लैन है कि सबसे परहे इतो सुबह जल्दी उठना है जैसे कि हुमारे इर्फाण साब ने कहा कि जब तक आप जल्दी नहीं उठेंगे तो आप जिन्दगी में गुज़िए लेकिन हम तो वैसे भी स्प्रीक लोग होते हैं यह जल्दी उठते हैं हम जल्दी उठते हैं हम तो हमारा काम शुरू होता है साथ बज़े फजर के बाद वी अरफ जल्दी उठ जाती हूं मेरी सबसे बुरी यादत है कि मैं वैसे एक्टिव रहती हूं लेकिन मैं कोई बतलब हो कहते हैं कि जिम जाना स्पैशली या कोई एक्टिविटी करना कि जिससे कि वाम अप हो या कार्डियो थोड़ा सा हो जाए यह नहीं हो पाता इसके मोटिवेशन नहीं डिसिप्लन चाहि कालना है अपनी पूरी दिन के अंदर और 45 मिनिट्स में आपको कोई नहीं कोई एक्टिविटी करनी है और यह उसी तरह है जैसे आप खाना खाते हैं जैसे नमाज पढ़ते हैं पतलब थोड़ा सा समझ दे कि कोशिश करें काम कोई भी करा ले बहले उसमें को फिजिकल एक् कि यह बताएगा कि वो बचे बच्चियां जो कि चाहते है कि वो रैसलिंग की तरफ आए और प्रश्पन से पसंद करते हैं उन्हें क्या मश्वरा देंगे कैसे गाइड करेंगे वो कैसे जॉइन करें उन्हें मश्वरा दूनी सबसे पहले तो उनको इन्वाइट करूँग आपस में लड़वाना है निट्स हेल्डी एक्टिपटी है और मिलोगों को एंटेइन करते हैं अजह लड़वात तो है थो है ना गुट रहा हैसे नहीं ही डूटा आपका भुटता आपका नळड़की अगर 50 लोग एंटेइन हो रहे है तो हमारा दिन अप्छा गूज़ा ग आरहे हैं लड़के लड़कियां बिल्कुल बहुत जादा क्विरीज हैं और हम कोशिश करते हैं कि जादा से जादा जो है वो ट्रेनिंग करें लोगों को आगे लेकर आए और आपको पता है कि पाकिस्तान के भी जो हाला चल रहे हैं इसमें एविंट कराने में थोड़ा बिल्कुल इससे अग्री करेंगी वो छोटे-चोटे बच्चे जिमको रेस्लिंग देखने का शौक होता है ना उनके मुक्के ऐसे लगते हैं किसी बड़े बच्चे ने मुक्का मारा है तो जनाब इसको हम घर पे ट्राइनी कर सकते हैं और आई थिंक सो नहीं दिखाना भी सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताके कोई खबर रहना जाए